नमस्काल, लेलोराम.com में आपका स्वागत है, मैं होतकश. क्या आप जगा-जगा पर बने चार्जिंग स्टेशनों पर अपना फोन चार्ज करते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है, तो यह ख़बर आपके लिए है. दरसल में, SBI ने अपने Twitter handle से अपने ग्राहकों के लिए एक सूचना जारी की है, जिसमें उसने ये कहा है कि जगा-जगा पर बने चार्जिंग स्टेशनों पर अपना मोबाइल चार्ज करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है. इतना कि आपका bank account भी खाली हो सकता है. आईए विस्तार से जानते हैं क्या है पूरी खबर. भरती स्टेट बैंक यानि की SBI ने अपने कस्टमर्स को धोखा धड़ी से बचाने के लिए अपने कस्टमर्स को एक बार फिर से चेतावनी जारी की है. SBI ने टूट के जरिये अपने ग्राहकों को चार्जिंग स्टेशनों पर मोबाईल चार्ज करते समय सावधान रहने को कहा है. SBI ने कहा है कि चार्जिंग स्टेशनों पर फोन प्लग-इन करने से उनके फोन में मालवेर आ सकता है. और hackers को आपके password चुराने और data को चुरा लेने में आसानी हो सकती है जो आपका bank account खाली करने के लिए काफी है SBI ने अपने Twitter में आगे लिखा है कि charging station और मौझूद USB charger का इस्तमाल ना करें इससे आपका data चोरी हो सकता है जो आपके bank account को भी खाली कर देगा इसे juice jacking कहते हैं juice jacking से बचने के लिए bank ने कहा है कि charging station पर केवल electrical outlet यानि की electrical socket से phone को direct charge करें इसके लिए अपनी ही charging cable का इस्तमाल करें अगर आप portable battery, power bank का इस्तमाल कर रहे हैं तो इन्हें अच्छे brand और सही vendor से ही खरीदें क्या है juice jacking juice jacking एक तरह का cyber attack है जिसमें सारवजनिक USB port के जरिये आपके mobile को संक्रमित किया जाता है और आपके mobile में malware install कर दिया जाता है जो आपकी निजी जानकारी को cyber अपराधित तक पहुचाने में सक्षम होते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे Facebook पेज पर लाइक करें और YouTube पर सब्सक्राइब करें कर दो हमारे जाता है